हेलो दोस्तों, आप सभी को चिली तड़का में स्वागत है। आज हम बनाएँगे aloo paratha, soft and tasty aloo paratha. अब शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है दो कप आटा 500 ग्राम आटा लिया है। इसमें नमक डालेंगे और एक बड़ी चम्मच तेल डालेंगे। अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल के एक डो बनाएँगे। जिस कप से आटा लिया था, वही मेजरमेंट कप से एक कप पानी लिया है। अब बन गया है हमारा डो रेडी हो गया। इसको कवर करके पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं। दो कप आटा के लिए एक कप पानी लगा। अब स्टफिंग के लिए बॉइल्ड आलू लिया है। आलू को मैश कर लेंगे। अच्छे से मैश कर लेंगे। अब इसमें नमक डालेंगे। इसमें स्वाद के हिसाब से नमक डाल के हाथों से मैश कर लेंगे। अब पैन गरम करेंगे आलू को भूनने के लिए। इसमें एक बड़ी चम्मच तेल डाल के सरसों डालेंगे। अब डालेंगे कुटी हुई अदरक, लहसुन और हरी मिर्च और कड़ी पत्ता को एक मिनट के लिए भुनेंगे। अब इसमें डालेंगे कटी हुई प्याज। प्याज को नहीं भुनेंगे ज़्यादा टाइम। अब इसमें डाल देंगे आलू। आलू के साथ प्याज को मिक्स करेंगे। आलू के साथ प्याज सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच चाट मसाला, एक छोटी चम्मच गरम मसाला, आधा छोटी चम्मच चिली पाउडर। इन सभी को अच्छे से आलू के साथ मिला लेंगे। अब इसमें कटी हुई धनिया पत्ता डाल के दो मिनट के लिए आलू को भुनेंगे। अब हमारा स्टफिंग रेडी हो गया। आप बिना भुने भी स्टफिंग तैयार कर सकते हैं। आपको जो पसंद आप वही करें। अब हमारा डो रेडी हो गया। इसका गोला बनाते हैं। थोड़ा सा बड़ा बड़ा गोला बनाएँगे। नॉर्मल पराठे से थोड़ा सा बड़ा बनाएँगे स्टफिंग के लिए। पहले एक ट्रायंगल पराठा बनाते हैं।
ट्रायंगल पराठे के लिए सेंटर से साइड तक एक कट लगाएँगे। अब एक साइड से ट्रायंगल शेप में स्टफिंग भरेंगे। अब इसको फोल्ड करते जाएँगे, ट्रायंगल शेप में फोल्ड करते जाएँगे। साइड को दबा लेंगे, आराम से दबा लेंगे। देखो बन गया हमारा ट्रायंगल शेप का पराठा। अब गोल पराठा बनाएँगे। गोल पराठा बनाने के लिए प्याला जैसा बनाएँगे स्टफिंग भरने के लिए। नीचे से ऊपर की तरफ घुमा घुमा कर दबाएँगे, इसका मुंह को बंद करेंगे। अब इसको ध्यान से बेलेंगे, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालेंगे। स्टफिंग में कुछ हार्ड चीज़ होगा तो बेलने के टाइम ख़राब हो जाता है। मैंने जो आलू के साथ प्याज को भून लिया था, प्याज सॉफ्ट हो गया था, इसीलिए मेरा कहीं से भी ख़राब नहीं हुआ है। अब चलते हैं पराठा को सेकने के लिए। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखेंगे। एक साइड थोड़ा सा सिक जाए तो दूसरी साइड को पलट देंगे। ज़्यादा टाइम नहीं रखेंगे, नहीं तो हार्ड हो जाएगा। अब इसमें तेल या घी डालेंगे। सॉफ्ट पराठा बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, हर कोई बना सकता है। आपको ध्यान देना है, पराठे के लिए सॉफ्ट डो बनाना है। डो को कवर करके रखना है, सूखने नहीं देना। स्टफिंग में कुछ हार्ड चीज़ ना हो, इसको ध्यान में रखना। प्याज डाला है तो बारीक कटी हुई प्याज डालें। पराठे को एक ज़्यादा टाइम एक साइड को नहीं पकाना है, अलट पलट करके पकाना है। गैस का फ्लेम को मीडियम टू हाई रखना है। अब साइड से दबा दबा कर पकाना है। अब देखिए हमारा टेस्टी पराठा बन गया, सॉफ्ट एंड टेस्टी पराठा बन गया। आप इसे केचप, मायोनेज, दही या चटनी जिसके साथ आपको अच्छा लगता है आप खा सकते हैं। आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और Subscribe करना ना भूलिए। धन्यवाद।